Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हरे लहसुन की सब्ज़ी। ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है और इस सब्ज़ी को बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, पाँच से दस मिनट में बन जाती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ 250 ग्राम हरा लहसुन लिया है और मैंने इसे वॉश करके बारीक चॉप कर लिया है। तो चलिए हम अब सब्ज़ी बनाते हैं। मैंने यहाँ कढ़ाई ली है, कढ़ाई में दो टीस्पून ऑयल लिया है। अब ऑयल गर्म हो गया है, हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून जीरा और इसे सौते करेंगे हाई फ्लेम पर। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा लहसुन। अब इसमें ऐड करेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक डालते ही अब इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। अब हम बनाएँगे इसके लिए एक मसाला। तो यहाँ लेंगे मिक्सर जार और इसमें डालेंगे एक टीस्पून राई और लेंगे पाँच से छः सूखी लाल मिर्च। आप मिर्च को कम या ज़्यादा ले सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इनको पीस लेंगे। तो मैंने यहाँ मसाला पीस लिया है। अब लहसुन की सब्ज़ी में मसाला ऐड करेंगे और एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और जो हमने मसाला पीस कर तैयार किया है वो मसाला भी ऐड कर देंगे। मसाले को बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब फ्लेम को लो कर देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे कुक होने के लिए। पाँच मिनट हो गए हैं, अब हम सब्ज़ी को चेक कर लेंगे। देखिए यहाँ सब्ज़ी बहुत अच्छे से पक गई है। लहसुन की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। अब हम इसे सर्व करेंगे। आप इसे इंजॉय कर सकते हैं रोटी, पराठे, राइस के साथ, सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है। ये सब्ज़ी खाने में बहुत अच्छी लगती है। आप इसे ज़रूर बनाएं। आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।